Hello friends, welcome to the Abhimanu IAS। हमारा आज का सेशन रहेगा Current affairs के ऊपर। अगर बात करें Current affairs की तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा Government Polices and Banking Sector. हालांकि न्यूज इसमें एक ही रहेगी, बट उसके अंदर आप लोग Government Polices को भी देख लोगे और Banking Sector को भी देखने के लिए आपको मिलेगा। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो आपको GS2 और GS3 exam point of view से काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ये मैं बात कर रहा हूं Mains के लिए। अगर मैं बात करूं Prelims पॉइंट ऑफ व्यू से तो उसके अंदर हमें काफी अच्छे एमसीक्यूज भी देखने को मिल जाएंगे। तो आज का सेशन शुरू करते हैं Government Policies and Banking Sector के ऊपर। हमारा आज का न्यूज का हेडलाइंस क्या रहेंगे वो है new umbrella entity for the payment system. याद रखना वो क्या है, new umbrella entity for the payment system. अगर बात करें कि the private companies have shown interest in the setting up new umbrella entity for the payment system, an idea followed by the Reserve Bank of India. अगर और भी देखा जाए तो यहां पे आईबीए भी आ सकता है। मैं अभी सीधा सा बता देता हूं, हम जो ऑनलाइन ट्रांसफर्स करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग यूज करते हो, या फिर आप बैंक सेक्टर के अंदर आप जाकर जो फाइनेंशियली आप लोग विड्रॉल्स करते हो या सेविंग्स कर रहे हो, ठीक है, या क्रेडिट्स कर रहे हो, तो उसी के लिए एक न्यू अम्ब्रेला एंटिटी बनाने की योजना चल रही है। कौन बना रहा है? ये बना, ये बनाएगा Reserve Bank of India and Indian Banking Associations, इन दोनों की कोलैबोरेशंस हैं, ठीक है। अगर बात करें कि it is an initiative of RBI and the Indian Bank Association IBA under the provision of the Payment and the System Act 2007। याद रखना सर, दो चीजें याद रखनी है आपको यहां पे, एक तो आरबीआई का और एक आईबीए, ये दोनों इनिशिएटिव ले रहे हैं। किस चीज के लिए ले रहे हैं सर? ये बनाएंगे न्यू अम्ब्रेला एंटिटी, NUE बनाने की योजना चल रही है। कौन से प्रोविजन के अंदर? ये है under the Payment and the Settlement System Act 2007। याद रखना। अब थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं sir. Reserve Bank of India का फुल फॉर्म तो सभी को पता है, रिजर्व सॉरी आरबीआई का मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। कब बना था सर? ये 1934 के अंदर the British enacted the RBI. याद रखना आरबीआई को 1934 में the British enacted the Reserve Bank of India Act. Clear है? अब अगर आगे चलते हैं 1935 के अंदर तो क्या किया गया था, इसको एस्टैब्लिश किया गया था on the first April, on the first April of 1939, sorry 1935 at Calcutta. कहां पे किया गया था इसको? कैलकाटा के अंदर। सर 1934 में ब्रिटिशर्स ने इंडिया में एक्ट लगाया गया, एक्ट लाए थे Reserve Bank of India Act. 1935 में 1 अप्रैल को इसको कैलकाटा में एस्टैब्लिश किया गया। अगर आगे और चलते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के लिए तो 1937 में इसको परमानेंटली शिफ्ट कहां कर दिया था सर? मुंबई के अंदर शिफ्ट कर दिया था, याद रखना। अच्छा, अब और अगर देखते हैं तो 1949 के अंदर आफ्टर इंडिपेंडेंस की बात करें तो इसको नेशनलाइज किया गया था, याद रखना। इसको क्या कर दिया था? नेशनलाइज कर दिया गया था sir Reserve Bank of India को। 1934, 1935, 1937 और 1949 के ये आपको ईयर्स याद रखने हैं।
ठीक है, Reserve Bank of India clear हो गया अपना। अब अगर बात करते हैं सर आईबीए की, सर आईबीए है क्या चीज? ये है इंडियन बैंक्स एसोसिएशन। ये एक एसोसिएशन बनाई गई है। सर कब बनी थी? ये बनी थी 1946 के अंदर। याद रखना इसको 1946 के अंदर बनाया गया था। अच्छा बात करें सर इसको बनाया ही क्यों गया, क्यों ये एक्चुअल में क्या है? It is a representative body. ये क्या है? रिप्रेजेंटेटिव बॉडी है of management of banking in India. याद रखना representative of management of banking in India. अच्छा इसको बनाने का पीछे कारण क्या था? वो कारण था आपका डेवलपमेंट का, कोऑर्डिनेशन का और स्ट्रेंथनिंग ऑफ इंडियन बैंक्स। याद रखना इस कंसेप्ट को। अब अगर आज के करंट की बात कर लें सर, आईबीए में आज का अगर करंट की मैं बात कर लूं तो जो मैनेजिंग कमेटी है ना आईबीए की, मैनेजिंग कमेटी ने क्या किया सर? मैनेजिंग कमेटी ने इसके चेयरमैन को अपॉइंट किया। वो कौन है कि managing committee of IBA Indian Bank Association has elected Union Bank of India MD and CEO. वो कौन है सर? वो है अपने राज किरण राय जी। Raj Kiran Rai ji as the association's chairman for the 2020 से 2021 के टाइम पीरियड के लिए। कौन? राज किरण राय जी। ये चीज थोड़ी सी इंपॉर्टेंट रहेगी। ये चेयरमैन है करंटली किसके सर? इंडियन बैंक एसोसिएशन के। ठीक है, तो आरबीआई और आईबीए दोनों ने मिलकर एक इनिशिएटिव उठाया, क्यों ना हम लोग एनयूई को लाया जाए, मतलब न्यू अम्ब्रेला एंटिटी। करेक्ट है। अब तीसरा पॉइंट क्या है? The aim is to create an alternative mechanism to existing national payments corporations of India. कहने का मतलब क्या, अगर आज की बात करें सर, अभी तो अपने पास एनपीसीआई चल तो रहा है, बट हम लोग इसका ऑल्टरनेटिव लेकर आना चाहते हैं sir new umbrella entity. Sir क्यों लेकर आना चाहते हैं जब ऑलरेडी हमारे पास national payments corporation of India already अपने पास एनपीसीआई अवेलेबल है? सर इसलिए लाना चाहते हैं ताकि इस यहां पे थोड़ा सा जो लोड है वो कम हो जाए, क्योंकि कंपटीशन बढ़ेगा, इससे इसे इजीनेस बढ़ेगा, इस, इसमें Banking Sector में और ज्यादा बेनिफिट्स मिल सकते हैं। वो कंसेप्ट आपको यहाँ पे याद रखना है। अच्छा अगर हम, हम थोड़ा सा और आगे चलें सर, एनपीसीआई कब बना था? सर अपना NPCI national payments corporation of India बना था, ये भी आरबीआई एंड आईबीए ने बनाया था, इंडियन बैंक्स एसोसिएशन ने बनाया था। क्यों बनाया था? To operate, to operate the retail payment and settlement system in India. याद रखना क्यों बनाया गया, to operate the retail payments and settlement system in India. कब? 2008 के अंदर इसको बनाया गया। अंडर द, किसके अंडर? Under the Payment and Settlement Act 2007। याद रखना sir, under the Payment and Settlement Act 2007 में ये हमने बनाया था एनपीसीआई को। अब आगे देखते हैं, कहते हैं NUEs will set up, manage and operate new payment system, बिल्कुल ठीक है, specially in the retail space such as ATM. Sir ATM का मतलब क्या रहेगा? ऑटोमेटिक टेलर मशीन्स रहते हैं। व्हाइट लेबल पॉज, सर ये क्या कंसेप्ट आ गया, व्हाइट लेबल पॉज। अब थोड़ा सा ध्यान में देना, कहते automated teller machines setup and owned and operated by non bank entities are called white label. याद रखना, जो मतलब प्राइवेट कंपनीज ला रही हैं, जो Banking Sector नहीं लेकर आ रहा, उसको बोल दिया व्हाइट लेबल। सर ये किसके अंडर आते हैं व्हाइट लेबल? सर ये आ जाएंगे आपके अंडर कंपनीज एक्ट 1956। ये छोटी छोटी चीजें आप लोग प्लीज नोट डाउन कर लो सर, काफी इंपॉर्टेंट रहती है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूं मैं sir, prelim point of view से करेक्ट है यहाँ पे। अच्छा आगे आता है Aadhaar based payments and remittance services. Sir Aadhaar base पे क्या रहेगा, कहने का मतलब क्या है AEPS, हमने यहाँ पे फोटो को भी यूज कर लिया सर, ये देख लो Aadhaar enable payment system. Sir इसके अंदर आप लोग एक तो बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हो, Aadhaar to Aadhaar fund transfer कर सकते हो, बिल्कुल ठीक है ना, क्योंकि आपको पता ही है अगर आप लोग इंडिया के सिटीजन हो तो आपका जो आधार कार्ड का नंबर रहेगा वो यूनिक रहेगा। कैश विड्रॉ कर सकते हो, कैश को डिपॉजिट कर सकते हो, इवन बेस्ट फिंगर डिटेक्शन भी रहेगा, जिसमें क्या रहता है आपकी जो सिक्योरिटी बहुत ज्यादा अच्छी रहेगी आपकी। क्लियर है? ये आप देखो इलेक्ट्रिसिटी का बिल पे कर रहे हो, गैस का, डीटीएच हो गया, mobile and landline bill payments आ रहे हैं, but with the help of Aadhaar, याद रखना ये कंसेप्ट को। आगे लिखा हुआ है it has been incorporated as a not for profit. क्या कंसेप्ट है, एक मिनट क्लियर कर ले पहले। सर नॉट फॉर प्रॉफिट किसकी बात कर रहे हैं सर? ये एनयूई की बात कर रहे हैं, न्यू अम्ब्रेला एंटिटी की, कि सर ये जो कंपनी बना रही है, ये जो बन रही है, ये नॉट फॉर द प्रॉफिट, ये प्रॉफिट के लिए नहीं है। Under the provision of section 25 of the Companies Act 1956, याद रखना under the provision of section 25 of Companies Act 1956। अगर आगे देखा जाए तो एट प्रेजेंट करंटली इसके अंदर कुछ सुधार किए गए थे, तो ये वाला एक्ट चेंज हो गया, तो अमेंडमेंट्स आई, कहने का मतलब now section 8 of the Companies Act 2013। अगर आज की बात कर ले तो कंपनीज एक्ट 2013 के अंदर हमने लेकर आए हैं इसको, किसको? न्यू अम्ब्रेला एंटिटी को। अब अगर बात करें new umbrella entity will develop new payment methods and standards and technology. अब इसके अंदर और भी ज्यादा अपग्रेडेशन किया जाएगा एज कंपेयर टू द एनपीसीआई। मतलब क्या था सर एनपीसीआई का? National Payment Corporation of India, ठीक है ना।
अब देखते हैं, कहते हैं these will operate clearing and settlement system, बिल्कुल ठीक है। Identify and manage relevant risk, इसको ये रिस्क को भी चेक करेगा, मैनेज करेगा, such as settlements, credit, liquidity and operations and preserve the integrity of the system. Correct है सर। लिमिटेशंस क्या आ गई, ऐसी क्या लिमिटेशंस आ गई जो हमें ये एंटी लेकर आनी पड़ी एनयूईज की? कहते हैं currently the umbrella entity for providing retail payment system. अगर आज की बात कर लें कि रिटेल पेमेंट सिस्टम के अंदर एट प्रेजेंट भारत के अंदर एनपीसीआई है, नेशनल पेमेंट, बिल्कुल ठीक है ना, which is a non profit entity, ये भी नॉन प्रॉफिट एंटिटी है और बैंक्स ने ओन्ड की हुई है क्योंकि इसको भी आरबीआई एंड आईबीए ने ही इनिशिएटिव ले रखा है। तो, तो NPCI operate settlement system such as UPI. एक मिनट, अब एनपीसीआई किस किस को चला रहा है, ऑपरेट कर रहा है सर? एक तो है अपना यूपीआई। सर यूपीआई क्या है? Unified payment interface. Unified payment interface sir ये भारत के अंदर कब आया था? सर जी ये आया था इलेवेंथ ऑफ अप्रैल 2016, इलेवेंथ अप्रैल 2016 में बनाया गया था। ये है क्या चीज? A mobile platform for instant transfer of funds. अगर एकदम से आपको फंड को ट्रांसफर करना है between the two banking accounts, ठीक है ना। अब एईपीएस क्या है सर? ये ऑलरेडी पढ़ लिया हमने तो। सर आधार एनेबल्ड है जो, बिल्कुल ठीक है ना, आधार एनेबल्ड पेमेंट सेटलमेंट है। सर आरयू पे, सर आप लोग अभी क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड यूज कर रहे हो तो आरयू पे डोमेस्टिक कार्ड स्कीम है जो भारत के अंदर चल रही है, जिसके अंदर मैग्नेटिक स्ट्रिप यूज की गई है, ठीक है ना। फास्टैग अभी हमने देखा कि टोल प्लाजा पे आप लोग क्या यूज कर रहे हो सर, फास्टैग यूज कर रहे हैं। इवन एक कंसेप्ट याद रखना, मैं कलर चेंज कर देता हूं आप लोगों के लिए, इंपॉर्टेंट रहता है। सर फास्टैग के ऊपर ना हमें ये चीज देखने को मिलती है आरएफआईडी। सर ये क्या चीज है? रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टेक्नोलॉजी। याद रखना FASTag is enabled with radio frequency identification technology, ठीक है ना। तभी तो हम लोग जब टोल को क्रॉस करते हैं तो हमारे बैंक अकाउंट से डायरेक्टली टोल टैक्स कट जाता है ऑटोमेटिकली। कहते हैं वेरियस प्लेयर्स, अब अगर बात करते हैं और भी प्लेयर्स हैं in the payment settlement have indicated that NPCI being the only entity, कि सिर्फ NPCI being the only entity जो मैनेज कर रहा है सारी की सारी रिटेल पेमेंट सिस्टम्स को in India, is unable to manage and handle everything. देखो एक, एक कंपनी है वो हर एक चीज को मैनेज और हैंडल करना बहुत दिक्कत रहती है, इतनी एफिशिएंसी से नहीं कर पाएगी, इसीलिए तो हम इसको एनयूईज को लेकर आ रहे हैं। Will expand the competitive landscape in this area. To increase the competitiveness, RBI plan to allow other organizations to set up umbrella entities for the payment systems, aim to expand the competitive landscape in this area. यहां तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए आप लोगों को।
कहते प्रमोटर है एनयूईज के अंदर जो बनेगा, और the promoter group for the NUEs should be owned and controlled by the residents, और जिसको तीन साल का एक्सपीरियंस होगा किसके अंदर सर, इसी ब्रांच के अंदर, इसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, in the payments ecosystem. Foreign investment भी अगर आप लोग देखो तो इसी के अंडर आप लोग कर पाओगे in the NUEs as long as they comply with the existing guidelines. जो आरबीआई और आईबीए की गाइडलाइंस रहेंगी तो उसी के अंडर आप लोग फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी कर पाओगे। अब आगे आता है the umbrella entity shall have a minimum paid up capital of, कितना मिनिमम पेड अप कैपिटल रखा जाएगा इसके अंदर, 500 करोड़ का, याद रखना 500 करोड़ का। No single promoter और promoter group should have more than 40% of investment. ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा सर, इसको याद रख लो, ये वैल्यूज को आपको याद रखना और कितने परसेंट की उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए, 40% का सिंगल प्रमोटर या प्रमोटर ग्रुप का 40 more, not more than 40% investment in the capital of entity, ये चीज आपको याद रखना है। अच्छा, अगर याद रखा जाए कि मिनिमम से मिनिमम कितना अपने पास रहेगा, वो है 300 करोड़ का, कि minimum net worth of 300 crore should be maintained at all the time. अब अगर बात करें सर इसका चेयरमैन कौन होगा, नॉमिनेट कौन कर रहा है इसको, कि RBI retain the right to approve the appointment of the director. याद रखना आरबीआई के पास पावर्स हैं, right to approve the appointment of directors as also to nominate a member on the board of national, sorry, new umbrella entity, correct. अब देखते हैं सेवरल कंपनी, सर कौन कौन सी कंपनीज आ रही हैं इसके अंदर, either tie up with the banks और with the major tech player. या तो कुछ ऐसी कंपनीज होगी जो बैंक के साथ टाई अप करेंगी या फिर मेजर टेक प्लेयर्स के साथ क्या करेंगी, मर्ज होंगी to apply for the new umbrella entity. सबसे पहले रिलायंस इंडस्ट्रीज आ रही है with Facebook and the Google. अभी फेसबुक और गूगल ने पार्टनरशिप किया है किसके अंदर, जियो के अंदर। इवन दूसरा कौन आ रहा है, टाटा ग्रुप आ रहा है, किसके साथ कोलैबोरेट कर रहा है ये, HDFC bank, Kotak Mahindra bank, Mastercards and the Bharti Airtel के साथ ये बनाने के लिए सोच रहे हैं। अब अगर दूसरी बात की जाए वर्ल्ड वाइड के अकॉर्डिंग तो ई कॉमर्स फर्म है अपने पास Amazon in a tie up with the Visa, ICICI bank, Axis bank, fintech startup जिसके अंदर बिल डेस्क आ रहा है और एक आ रहा है पाइन लैब्स। अगर और भी देखा जाए तो सॉफ्ट बैंक पोर्टफोलियो कंपनीज कौन कौन सी हैं, पेटीएम एंड ओला टुगेदर ये भी सोच रहे हैं किसके लिए, न्यू अम्ब्रेला एंटिटी बनाने के लिए। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है कि किस किस ने क्या क्या सोच रखा है अभी तक का, ठीक। अब अगर देखा जाए इसका एम क्या रहेगा sir, to create robust payment and settlement infrastructure in India, बिल्कुल ठीक है। To provide infrastructure to entire banking system in India for the physical as well as for the electronic payment. अब अगर करंटली मैं बात कर लूँ ना तो सबसे ज्यादा तो इंपॉर्टेंट अपने पास इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट सिस्टम ही रहेगा। सर अभी आपने देखा था ना लॉकडाउन के अंदर सबसे ज्यादा बैंकिंग का इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट हमने यूज किया था पूरे इंडिया के अंदर। तीसरा बोलते हैं to bring Innovation in the retail payment system through the use of technology for achieving greater efficiency in operations, बिल्कुल ठीक है कि हमें ज्यादा से ज्यादा एफिशिएंसी अचीव करनी है sir, and widening the reach of payment, कि हर जगह पर ये नहीं है कि एक लिमिटेड एरिया पे ही हम लोग इस चीज को असेस कर पाए, नहीं, हमें इस एरिया को और भी ज्यादा एक्सपेंड करना है, वाइड करना है ये पेमेंट सेटलमेंट्स को, ठीक है ना। अब कौन कौन से बैंक्स आ रहे हैं, टेन कोर प्रमोटर बैंक्स आ रहे हैं इसके अंदर। सबसे पहले State Bank of India, Punjab National Bank आ जाएगा आपका, केनरा बैंक आ रहा है, Bank of Baroda, Union Bank of India, Bank of India, ICICI Bank, HDFC Bank, Citi Bank आ रहा है और एक आ रहा है एचएसबीसी। क्लियर है? तो ये था हमारा न्यू अम्ब्रेला एंटिटी। फ्रेंड्स, आज का सेशन मैं यहीं तक खत्म करता हूं। मैं आशा करूंगा आपको ये वाला सेशन भी काफी अच्छा लगा होगा। इसको रेट और रिकमेंड कीजिए। हम इसी तरीके से अपने आने वाले सेशंस में हर एक न्यूज को बहुत अच्छे से और इजी वे से कवर अप करने की पूरी कोशिश करेंगे। Thank you friends.